हमें ऐसे सर्कल ले लेना है, ऐसे करके, ऐसे ऐसे, फिर इसे खींच देना है उनको जो फालतू ऊन है, ऐसे। और इसमें हमें <clears throat> इसमें हमें शुरू में दो चैन लेनी है, एक और दो, और इसमें हाफ डबल Krosiya ऐसे ऐसे ही करके हमें हाफ डबल Krosiya करने हैं। तो इसके अंदर हमें इसमें दस हाफ डबल Krosiya और एक चैन हो गई, दो की जो चैन ली थी, इसमें ग्यारह अंदर हाफ डबल Krosiya करने हैं हमें, ऐसे एक साथ निकाल देने हैं इन्हें ये। और मेरा वो मेरा बारह नंबर का Krosiya है, ऊन मेरी नॉर्मल है, जो नॉर्मल ऊन होती है वो ऊन है मेरी। तो इसके अंदर हमें ऐसे करके ग्यारह बार <coughs> इसके अंदर हमें दस बार double crossing half double Krosiya करना है और एक ही हमारे तीन की चैन, तो ये ग्यारह हो जाएंगे। तो हमारे पास ये ग्यारह double single half single Krosiya हो गए हैं। इसे धागे को खींच देंगे जिससे सर्कल बन जाए ऐसे। और जो हमने ये चैन ली थी शुरू में दो की, तो इसमें हमें स्लिप स्टिच कर देना है इस वाली चैन में, जो हमने दो की चैन ली थी ना शुरू में, इसमें हमें स्लिप स्टिच करके ज्वाइन कर देना है, ऐसे ऐसे होगा। ये रहा। अब हमें फिर दो की चैन लेनी है और हर चैन में, हर चैन में हमें हाफ डबल Krosiya करना है। तो हमें देखिए, तो एक तो हमारी एक ये चैन हो गई, तो अगली चैन, तो इसी में ही हमें एक और करना है। तो दो हाफ डबल Krosiya हो गए एक चैन के पास, फिर एक चैन में हमें एक करना है, ये रहा, एक चैन में हमें एक करना है, फिर एक चैन में हमें दो करने हैं। तो हमें ये रो अपनी सेकंड रो अपनी ऐसी कंप्लीट करनी है, एक चैन में एक single Krosiya, half single half Krosiya और एक में दो, तो इसमें दो थे, इसमें एक थे और इसमें दो, दो हाफ डबल Krosiya. फिर इसमें अगले चैन में एक हाफ डबल Krosiya, फिर उससे अगली चैन में दो हाफ डबल Krosiya, एक और ये दो, फिर उससे अगली चैन में एक, ऐसा करके ये रो अपनी कंप्लीट कर लीजिए। ये रहा, इसमें दो थे, इसमें एक, अब इसमें दो।
ये रहा। फिर से अगली चैन में एक, तो इसे आप कंप्लीट कर लीजिए। तो हमारी ये रो कंप्लीट हो गई है। अब इसे सिंगल जो दो की चैन थी इसमें हमें स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है, ऐसे इसे ज्वाइन कर दीजिए। फिर हमें अब हमें दो राउंड हो गए हाफ डबल Krosiya के, एक ये था एक ये था। अब हमें तीसरा राउंड शुरू करना है। एक दो तीन की चैन लेनी है। अब हमें हर चैन पर एक एक ही डबल Krosiya करना है, ऐसे एक, एक तो चैन हो गई, फिर ये अगली चैन में हमें ये रहा डबल Krosiya एक, एक, फिर एक और अगली चैन में एक और डबल Krosiya. तो ये अब हमें ये रो हमें ये तीसरी रो अपनी ऐसी कंप्लीट करनी है। इसमें हमें हर चैन में एक डबल Krosiya बनाना है, ना तो इसमें कहीं बढ़ेंगे और ना इसमें कहीं घटेंगे। तो आप हर चैन में एक एक डबल Krosiya बना लें, ऐसे ऐसे। तो ये हर चैन में मैं एक एक डबल Krosiya बना लूँगी। देखिए ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है, थर्ड राउंड। ये हमें यहाँ तीसरी चैन में लेकर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है। ये हमें तीसरी चैन में लेकर स्लिप स्टिच से यहाँ ज्वाइन कर दीजिए। अब चौथा राउंड, चौथा राउंड भी हमारा ऐसे ही चलेगा, तीन की चैन और हर चैन में, हर चैन में एक एक डबल Krosiya होगा। जैसे हमने थर्ड राउंड में किया था ऐसे ही हम फोर्थ राउंड में करेंगे। ये रहा, तो हमारा हर चैन में एक एक डबल Krosiya होगा। तो ये अपना राउंड ऐसे ही कंप्लीट कर लीजिए फोर्थ, ये रहा, ये फोर्थ राउंड भी ऐसे ही कंप्लीट कर लीजिए, हर चैन में एक एक डबल Krosiya. देखिए हमने ये अपना फोर्थ राउंड भी ऐसे ही कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ तीन की जो चैन थी उसमें हम तीसरी चैन में स्लिप स्टिच कर देंगे इसे। ये रहा। अब हमारा फिफ्थ राउंड चलेगा, फिफ्थ भी ऐसी होगा। दो राउंड तो हमारे हाफ डबल Krosiya के थे शुरू में, दो राउंड हमारे हाफ डबल Krosiya के थे और तीन राउंड हमारे डबल Krosiya के हो जाएंगे। तो ये लास्ट राउंड है, ऐसे ही करेंगे, एक एक डबल Krosiya, एक तीन की चैन, हर चैन में एक एक डबल Krosiya होगा। तो आप अपना ये फिफ्थ राउंड भी ऐसे ही कंप्लीट कर लें। अपना ये राउंड आप ऐसे ही कंप्लीट कर लीजिए। देखिए हमारा फिफ्थ राउंड कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ तीसरी चैन में हमें इसे इधर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है।
देखिए, अगर आप इसे ऐसे ही बनाना चाहते हैं cap को, इसे ऐसे ऐसे ही छोड़ देना चाहते हो, आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो मैंने ये ऐसा, अगर आप ऐसा बनाएंगे तो आप ऐसे ही छोड़ दीजिए इसे कंप्लीट करके। ये रहा, ये रहा, ये मेरे, ये, ये हमारी cap बन गई है। अब इसे हम यहाँ धागे को लेकर काट देंगे। अब हम इसका फ्लावर बनाएंगे। फ्लावर मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ड्रेस में है बड़ा फ्लावर, तो आपको इस cap में छोटा फ्लावर लगाना है। इसे आप यहाँ थोड़ा अंदर को कर देना क्रोशी से। तो चलिए फ्लावर बनाते हैं। जो हमने ड्रेस के फ्लावर बनाए थे तो उसमें हमने दस चैन ली थी, तो उसके अब हमें आठ चैन लेनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच, छः, सात, आठ। तो हमने आठ चैन ले ली है। आठ चैन लेने के बाद इसे यहाँ लास्ट शुरू की चैन में स्लिप स्टिच कर देंगे। ऐसे शुरू की चैन में स्लिप स्टिच करके अब यहाँ हम चैन लेंगे एक की। अब यहाँ हम स्लिप स्टिच करेंगे, वो सिंग यहाँ हम सिंगल Krosiya करेंगे ऐसे। बस एक बार ऐसे करके धागा निकालना है हमें ऐसे। तो हमने बड़े वो जो ड्रेस का फ्लावर था उसमें एटीन बार किए थे, इसमें हम किए थे उसमें, इसमें हम ट्वेल्व बार करेंगे। उसमें अट्ठारह बार थे तो इसमें हम बारह बार करेंगे बस अंदर सिंगल Krosiya दो इसमें अंदर बारह बार सिंगल Krosiya कर ले। ये हमने बारह सिंगल Krosiya कर लिए हैं। अब जो ला शुरू की चैन थी, जो हमने दो चैन ली थी शुरू में, उससे हमें स्लिप स्टिच कर देना है ऐसे ऐसे, और धागे को यहीं कट कर देना है। अब हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे। देखिए ये जो शुरू की चैन थी, ये शुरू की चैन, ये रही, ये शुरू की जो चैन थी यहाँ, ये रही, इसमें हमें इस धागे को निकालना है और यहाँ ज्वाइन कर देना है ये धागा, ये वाली ऊन यहाँ ज्वाइन कर देनी है ऐसे। अब यहाँ हमें एक जो बड़ा फ्लावर था ड्रेस का उसमें हमने टेन चैन ली थी, इसमें हम सेवन लेंगे। दो तीन चार पाँच पाँच छः और एक सात। तो हमने इसमें सात चैन ली है। और अब देखो फ्लावर को ऐसे ही करके हर चैन में एक एक बार हमें धागा निकालना है, हर चैन में ऐसे करके, ऐसे हर चैन में एक एक करके हमें धागा निकालना है ऐसे। बिल्कुल उसी की तरह फ्लावर बनेगा, बस थोड़ा ये है हमें चैन कम करनी है इसमें अपनी, जिससे हमारा ये फ्लावर छोटा बन जाए। इस वजह से मुझे आपको बताना पड़ रहा है कि आप छोटा करके कैसे बनाएं। अब जहाँ हमने ये लिया था, जहाँ ये हमने जोड़ा था, इसी में ही हमें एक बार निकालना है, लास्ट बार ये रहा। अब हम इसे सारे ये जो हमारे धागे हैं जो हमने लिए सब एक साथ निकाल दो ऐसे, ये रहा, ऐसे निकाल के और इसे यहाँ ये ऐसे करके और इसे ऐसे इसमें निकाल दीजिए, ठीक है। अब हमें यहाँ एक चैन छोड़कर ये वाली, ये एक चैन छोड़कर दूसरी चैन में यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे इसे ऐसे। अब फिर हमें सात चैन लेनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। सात चैन लेने के बाद, सात चैन लेने के बाद हमें ऐसे धागा खींचना है और हर चैन में, हर चैन में हमें ऐसे धागा लेना है ना एक बार ऐसे। अब इन्हें एक साथ निकाल देना है ऐसे और फिर इसे यहाँ स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर दीजिए। और फिर एक चैन छोड़कर इसमें एक चैन छोड़कर इसे यहाँ स्लिप स्टिच कर दीजिए और फिर सात चैन बना लीजिए। देखिए हमने सारी पत्ती बना ली है फ्लावर की। अब हम यहाँ स्लिप स्टिच से इसे लास्ट में यहाँ ज्वाइन कर देंगे ऐसे। देखिए हमारा फ्लावर बन गया है। अब यहाँ इसे देखिए, हमारा छोटा सा फ्लावर बनकर तैयार है। आइए अब इसे cap में लगाते हैं। ये रहा, इसे यहाँ cap में लगा देना है थोड़ा थोड़ा ऊपर को करके यहाँ। चलो मैं चलो मैं आपको लगाना बताती हूँ। देखिए, अब इसे लगाते हैं फ्लावर, नीचे से निकाल देंगे और देखिए ऐसे करके इधर ले आएँगे, ऐसे। अब इसे इधर से इधर ले आएँगे। बहुत आसान है cap को बनाना, फ्लावर लगाना सब। अगर आप बनाएँगे तो बहुत आसान। देखिए हमारा फ्लावर लग गया है, ये रहा। इसे मैं यहाँ निकाल के देखिए देखिए हमारी कितनी सुंदर cap बनकर तैयार है कान्हा जी की। और देखिए कितनी ब्यूटीफुल cap बनी है। अगर आप ड्रेस के मैचिंग बनाएँगे तो आपकी cap बहुत सुंदर बनेगी। ये रही। और मैंने ये आपको इस कलर में इस वजह से बताई है क्योंकि आपको इस कलर में समझ में नहीं आती, क्योंकि ये मेरी शाइनिंग वाली वूल है तो आपको इसमें समझ में नहीं आती। फ्लावर तो आ जाता पर ये नहीं आती, इसलिए मैंने आपको इस लाइट कलर की वूल में बताया है जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। ये रहा, देखिए कितनी प्यारी cap. प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।